सिंघम वर्सेस भूल भुलैया, जब से ये क्लैश अनाउंस हुआ था लोग बहुत एक्साइटेड हो रहे थे, बॉलीवुड के अच्छे दिन वापस दिखाई दे रहे थे। बिना किसी शक बॉक्स ऑफिस पे दोनों फिल्मों की दिवाली पक्की है। क्लैश गया तेल लेने, पब्लिक दोनों फिल्में देखेगी और पैसों की बरसात होगी। लेकिन जैसे जैसे रिलीज डेट पास आ रही है और ज्यादा कंटेंट बाहर आ रहा है, डर लग रहा है फिर से ऑडियंस को चूना लगने वाला है। bhool bhulaiyaa 3 का टाइटल ट्रैक आया था, दिलजीत, पिटबुल, kartik aaryan इतना ज्यादा हाइप बना दिया, लेकिन गाना ऐसा कि दूसरी बार सुनने से पहले आत्मा कांप जाए। और अब सिंघम की बारी, jai bajrangbali, ये शब्द पढ़ते ही सर अपने आप झुक जाता है और आज song को देखने के बाद सर दोबारा झुक गया है भैया शर्म से। देखो यार, आपका पता नहीं, लेकिन दोनों मूवीज भूल भुलैया और सिंघम, इन दोनों फिल्मों के एक्टर्स शुरुआत से जबरदस्त ओवर एक्टिंग कर रहे हैं। कुछ एक्स्ट्रा दिखाने के चक्कर में सब कुछ नकली नकली जैसा फील हो रहा है और यही सेम फीलिंग आज singham again के फर्स्ट song को देख के भी महसूस हो रही है। ranveer singh एज बजरंगबली बुरी कास्टिंग नहीं है, क्योंकि प्रभु का कॉमेडी अवतार किसी से छुपा नहीं है। मजाक मजाक में रावण की लंका को फूंक दिया था, इसीलिए song में रणवीर जब हंसते हंसते गुंडों की धुलाई कर रहे हैं, उनमें वो हनुमान भगवान वाली झलक दिखती है, लेकिन जैसे ही ओवर एक्टिंग किया वैसे ही दिमाग भड़क गया। अब ये बात किसी से छुपी नहीं है कि singham again पूरी तरह रामायण से सिर्फ इंस्पायर्ड नहीं, उसकी कहानी पे 100% बेस्ड होने वाली है। रणवीर को हनुमान जी बनाना, फिर Tiger Shroff के हाथों से लक्ष्मण रेखा बना के करीना को उसके पीछे छुपाना, song में बहुत सारे रेफरेंसेस मिल जाएंगे। रोहित शेट्टी सर का आइडिया बिल्कुल बुरा नहीं है, स्पेशली जब रामायण जैसे टॉपिक को बार-बार थिएटर में देखने के लिए लोग दो बार भी नहीं सोचेंगे। लेकिन सिर्फ रामायण के भरोसे पे बॉलीवुड की सबसे महंगी फिल्मों जितना बजट खर्च कर देना और फिर जबरदस्ती लोगों पे भगवान के नाम पे गाने थोपना। देखो, सुनने में बुरा लगे तो लगे, लेकिन क्रिएटिविटी कहाँ है दोस्त। इतने बड़े-बड़े एक्टर्स को लेकर अगर रामायण ही बनानी थी तो सिंघम टाइटल क्यों दिया। हनुमान देखिए आपने कितने कम बजट में कितने जबरदस्त विजुअल इफेक्ट्स दिखाए थे और कार्तिकेय 2 की कहानी ने तो भगवान कृष्ण को ढूंढ निकाला था। कुछ ऐसा नया एक्सपेरिमेंट करने का मौका रोहित सर के पास है, लेकिन बदले में आप ऑडियंस को क्या दिखा रहे हो? रणवीर हनुमान है, टाइगर लक्ष्मण है, अजय सर राम, बजाओ ताली। देखो song बुरा नहीं है लेकिन स्पेशल भी नहीं है। जितनी मेहनत ये बात साबित करने में लगी है कि रणवीर सिंह हनुमान जी बन के ही दिखाएंगे, अगर उतनी ही song के लिरिक्स को लिखने में होती तो गाना हर किसी के दिमाग में चढ़ जाता। जैसे राम आएंगे, कितना सिंपल, कितना इजी और जबरदस्त असरदार। यही गलती हो रही है सिंघम की टीम से, ये लोग थोड़ा ओवर कर रहे हैं हर चीज में, एक्टिंग में, म्यूजिक में, डायलॉग्स में। ये गूगल वाला बार बार क्यों सुनाते हो? उसी गूगल पे ये भी पता चल जाएगा लोगों को कि सिंघम रीमेक थी और ओरिजिनल वाली फिल्म में किसी भी एक्टर ने इतनी ज्यादा ओवर एक्टिंग कभी नहीं की थी। प्लस भाई song में रणवीर की एंट्री को ही रिवील कर दिया। नोटिस किया आपने, पुलिस बोल के जब रणवीर आए हैं माने फिल्म में उनका इंट्रोडक्शन इसी तरीके से होगा। चलो मान लिया रोहित सर की आदत है ट्रेलर में सब कुछ दिखाना, फिर थिएटर में उसको बड़ा फील कराना, लेकिन अब तो आप सॉन्ग्स में कहानी भी रिवील करने लगे।
ये थोड़ा ज्यादा फायदा उठाना नहीं हो गया ऑडियंस के भरोसे का। सिंघम के साथ कनेक्शन से आप कलेक्शन कमा लोगे, लेकिन क्रिएटिविटी कुछ नया करने का कम से कम ट्राई तो मारो, सरप्राइज फैक्टर भी तो होना चाहिए ना। इस song को देखने के बाद एक बात कंफर्म है, singham again एक थिएटर एक्सपीरियंस ओनली फिल्म होगी। आप ओटीटी पे इसको देखोगे ना तो कुछ भी मजा नहीं आने वाला। विजुअल्स जो सोचे हैं, बैकग्राउंड में रामायण वाले रेफरेंसेस क्रिएट किए हैं और हर एक्टर की एंट्री पे म्यूजिक बजाना, टोटल मसाला फिल्म होगी, ओनली फॉर बड़ी स्क्रीन। हाँ, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस बिल्कुल नहीं दिखाना है, क्योंकि आपकी पिक्चर तो सिर्फ रामायण पे बेस्ड है। ओम राउत ने इंडिया के सबसे बड़े पैन एक्टर के साथ रामायण बनाई थी, लेकिन एंड रिजल्ट क्या निकला? पिक्चर तीन दिनों के बाद सीधा जमीन पे धड़ाम। जब आदि पुरुष को प्रभास नहीं बचा पाए तो कोई भी फिल्म सेफ नहीं है। सिंघम में पब्लिक को चाहिए कंटेंट, वो भी तगड़ा वाला। रामायण से कनेक्शन बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ डिफरेंट नया अलग भी तो होना चाहिए ना। फिलहाल रोहित सर के पास Arjun Kapoor एक ऐसा हथियार है जो singham again को बचा भी सकता है या फिर पूरी तरह डुबा भी सकता है, क्योंकि ajay devgn का कैरेक्टर बहुत ज्यादा ओवर कर दिया है, सारे एक्टर्स बार बार पैरों में गिर रहे हैं, ये सब सीन्स थोड़े कम अच्छे लगते हैं। बट Arjun Kapoor एज रावण कुछ नई चीजें ऐड कर सकते हैं फिल्म में, उनका कैरेक्टर छुपा के ही रखना प्लीज। ट्रेलर में मानो ना मानो इनकी एक्टिंग सबसे बेस्ट थी। तो भाई फैन बेस से हटके बताना, bhool bhulaiyaa 3 का टाइटल ट्रैक और singham again का फर्स्ट song दोनों में से बेहतर कौन लगा या दोनों मौका चूक गए। वैसे हनुमान फिल्म का हनुमान चालीसा सुन के आना इस वीडियो के बाद, पक्की बात है रोंगटे खड़े हो जाएंगे, बिना किसी एक्टर, सिर्फ एनिमेशन, लेकिन हंड्रेड परसेंट रियल इमोशन। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.